हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो चलिए इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं part two of business environment. Business environment के फीचर्स हम देख चुके हैं, Businessenvironment का हम मीनिंग देख चुके हैं। अब IMPORTANCE की बात करते हैं तो Businessenvironment की IMPORTANCE 6 होती है। सबसे पहली पर आ जाते हैं। सबसे पहली IMPORTANCE हमारी है, ये आपके लिए फ्लो चार्ट बना दिया है मैंने, आप इजीली यहाँ से देख सकते हो। Number 1, enables the firm to identify the opportunities and getting first mover advantage. अगर आप बिजनेस के ENVIRONMENT को प्रॉपरली स्कैन कर लेते हो, अगर आप प्रॉपर एनालाइज कर लेते हो बिजनेस के ENVIRONMENT को, तो आपकी मदद करता है ये कि आइडेंटिफाई द अपॉर्चुनिटीज़, आने वाले टाइम में क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती है उसको प्रॉपरली बिजनेस के ENVIRONMENT को स्कैन करके हम देख सकते हैं। And getting first mover advantage. First mover advantage, अगर हमने प्रॉपर स्कैनिंग कर ली है, हमें अपॉर्चुनिटी का पता लग गया है, तो हम फर्स्ट मूवर एडवांटेज ले सकते हैं। उस, उसी पर्टिकुलर सेगमेंट में हम फर्स्ट टाइम आकर ज़्यादा मैक्सिमम प्रॉफिट कमा सकते हैं। एग्जाम्पल देता हूँ, एक रियल लाइफ एग्जाम्पल दूंगा और एक जनरल एग्जाम्पल दूंगा। देखो जनरल एग्जाम्पल की बात करें तो एक्टिवा, होंडा कंपनी सबसे पहले एक्टिवा लाई है। अब जितने भी स्कूटर आते हैं वो सब, चाहे वो फैसिनो हो चाहे वो ग्राजो हो, कोई भी कंपनी का आप ले लो, लेकिन ज़्यादातर लोग उसको एक्टिवा ही कहते हैं। चाहे आप एविएटर ले लो, ज़्यादातर लोग कहते हैं एक्टिवा आ रहा है। तो समझ रहे हो? तो फर्स्ट मोर एडवांटेज। एक एग्जांपल और देता हूँ, Watsapp. पहले हम मैसेजिंग करते थे, मैसेजिंग एक ऐप होती थी ऑलरेडी डिफ़ॉल्टेड हमारे मोबाइल में। वो ऐप इतनी कन्वीनियंट नहीं होती थी जितना कन्वीनियंट क्या आ गया है Watsapp की। एकदम से आएगा, एकदम से चले जाएगा मैसेज, डिलीट भी कर सकते हैं, अपना स्टेटस भी लगा सकते हैं, बहुत सारी बातें उसमें और बिजनेस के लिए कर सकते हैं हम उसको यूज। तो क्या है, तो ये है फर्स्ट मूवर एडवांटेज। उसने एनालाइज किया अपॉर्चुनिटी को कि क्या आने वाले टाइम में हो सकता है, और फर्स्ट मूवर एडवांटेज। अब इसका रियल लाइफ एग्जाम्पल क्या है, ये लॉकडाउन है। इस लॉकडाउन से ऐसा भी हो सकता है बहुत सारे बिजनेस बंद हो जाएं, और ऐसा भी हो सकता है कि नंबर ऑफ बिजनेस आगे आने वाले टाइम में खुल जाएं। नंबर ऑफ बिजनेस के लिए एक अपॉर्चुनिटी का काम भी कर सकता है ये लॉकडाउन, ये एपिड-, ये पैंडेमिक। तो ये होता है कि हमें एनालाइज करना है कि क्या आने वाले टाइम में किस बिजनेस का ज़माना है, ऑनलाइन बिजनेस का ज़माना है, हमें अपने फिजिकल बिजनेस को बंद करके ऑनलाइन में जाना चाहिए। तो ये होता है identification, uh, of opportunities and getting first mover advantage. हम ऐसे फर्स्ट मूवर एडवांटेज ले सकते हैं। तो चलिए अब हम आते हैं अपने सेकंड IMPORTANCE पर। Second importance is helps the firm to identify the threat and early warning signal. तो पहले ये थ्रेट और अर्ली वार्निंग सिग्नल को हम समझ लेते हैं। थ्रेट का मतलब वो कोई भी चीज़ जो आपके बिजनेस पे इफेक्ट डालती है, नेगेटिव इफेक्ट, मतलब वो कोई प्रॉब्लम आपके बिजनेस के लिए जो आपके बिजनेस को प्रॉब्लम में डाल देगी या फिर आपके बिजनेस को बंद कर सकती है, वो थ्रेट होता है। अर्ली वार्निंग सिग्नल, हम एकदम से एनालाइज कर लें कि भाई अगर लॉकडाउन हुआ है तो हमारे सब के सब बिजनेसेस बंद होने वाले हैं, तो अब हमें ऑनलाइन क्लास शुरू कर देनी चाहिए, हमें ऑनलाइन फैसिलिटीज़ जो है डिलीवरी की करनी चाहिए। तो ये क्या है, ये अर्ली वार्निंग सिग्नल होते हैं कि हमें एकदम से अपने आप को चेंज करके पहले ही से देख लेना चाहिए कि क्या होने वाला है, एकदम से अपने आप को उसके अकॉर्डिंग चेंज कर ले, इसे कहते हैं हम अर्ली वार्निंग सिग्नल। इसका बेस्ट एग्जाम्पल अर्थक्वेक। अगर हमें पता लग जाए कि अर्थक्वेक आने वाला है तो, तो क्या हम ऐसे ही बैठे रहेंगे? हम एकदम से उसकी पहले से प्लानिंग कर लेंगे, भाई अर्थक्वेक आएगा तो हम यहाँ पे चले जाएंगे। तो ये होता है threats and early warning signal. तो अगर आप बिजनेस के ENVIRONMENT को प्रॉपरली स्कैन करोगे तो ये हमें मदद करेगा, आप ये आपको मदद करेगा, आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि आने वाले टाइम में क्या प्रॉब्लम हो सकती है मेरे बिजनेस को, और ये आपको अर्ली वार्निंग सिग्नल दे देगा कि अब इस चीज़ को ख़त्म कर दो और एक नई इंडस्ट्री में आप कदम रख सकते हो। फॉर एग्जांपल बजाज, बजाज ने एक क्या किया है, एनालाइज किया है और उसने देखा कि हमारी तो मार्केट ही ख़त्म होती आ रही है, तो बजाज पल्सर लिया है वो और अगेन मार्केट लीडर बन गया है। ऐसे ही होंडा, होंडा ने क्या किया है, एक्टिवा निकाल दिया है, वो उसने एक थ्रेट को एनालाइज किया और एक्टिवा निकाल दिया और वो मार्केट लीडर बन गया है। तो और ऐसी एग्जांपल एक और देता हूँ मैं आपको, वॉचेज़, वॉचेज़ की कंपनी है, वॉचेज़ की कंपनी ने क्या करा, एनालाइज किया कि भाई हमारे पास तो बिल्कुल भी कस्टमर नहीं आ रहा है जब से मोबाइल सेगमेंट आया। उन्होंने एक ब्रांडिंग कर दी अपनी कि भाई ब्रांड नेम एक, जो है उसने एक कुछ बड़े-बड़े लोगों को अपने जो है ना ब्रांड एम्बेसडर बनाया और उनको वॉचेस बनाए ताकि लोग बाग वॉचेस की तरफ दोबारा से अट्रैक्ट हो। तो ये होता है थ्रेट्स को एनालाइज करना और अर्ली वार्निंग सिग्नल को देखना according to your business environment. चलिए अब हम आते हैं फोर्थ थर्ड की तरफ। ये इसकी जो है ना नंबरिंग गलत हुई हुई है, मैं आपको नोट्स में ठीक प्रोवाइड कर दूंगा। चलिए अब आते हैं थर्ड पर, helpful in tapping and assembling resources. Helpful in tapping, tapping का मतलब होता है कलेक्टिंग। आप जब रिसोर्सेज को कलेक्ट करते हो उसे टैपिंग कहते हैं। बिजनेस के ENVIRONMENT को अगर हम लोग प्रॉपरली स्कैन कर लेंगे तो it helps in tapping the resources. हम वही वाले रिसोर्सेज को कलेक्ट कर पाएंगे जो हमारे लिए यूजफुल है। फॉर एग्जाम्पल, बहुत अच्छा एग्जाम्पल देता हूँ, टीवी की जितनी भी कंपनी है, पहले क्या होता था, ब्लैक एंड वाइट टीवी आता था।
ब्लैक एंड वाइट टीवी सब लोग देखते थे बैठकर, उसके बाद कलर आ गया है, उसके बाद फिर एलसीडी टीवी आया है, फिर एलईडी टीवी आया है। तो अगर बिजनेस के ENVIRONMENT को प्रॉपरली टीवी की कंपनी ने एनालाइज किया है तो अब ज़माना आने वाला है थ्री डी टीवीज़ का कि थ्री डी टीवी आने हैं। और अगर बहुत अच्छे से एनालाइज कर, कर लेते हैं वो, तो ऐसा भी हो सकता है आने वाले टाइम में वर्चुअल टीवी आ जाए कि वर्चुअल मीन्स हमें ऐसा लगे कि हमारे सामने बंदा बैठा है और हमारे सामने बैठकर बात कर रहा है, टीवी में नहीं है। तो ये भी हो सकता है ऐसा कि आने वाले टाइम में हो सकता है। तो वही चीज़ें हम कलेक्ट करेंगे, वही रिसोर्सेज को हम कलेक्ट करेंगे जो हमें आने वाले टाइम में चाहिए। हम बिजनेस के ENVIRONMENT को एनालाइज करके प्रॉपरली स्कैन करके ये काम कर सकते हैं। देख, देखते हैं। Business environment is a source of various resources such as man, machine, money, material, raw material, power, etcetera in the business firm. In order to know the availability of the resources and making them available on time at economical prices, knowledge of business environment necessary. Business के ENVIRONMENT की नेसेसरी नॉलेज होनी चाहिए इन सबको कलेक्ट करने के लिए। चलिए फोर्थ हमारी IMPORTANCE क्या कहती है? फोर्थ, फोर्थ IMPORTANCE ये बोलती है helps in coping with rapid changes. Coping with rapid changes का मतलब होता है कि अगर हम बिजनेस के ENVIRONMENT को कनेक्ट कर पाएँ, रिलेट कर पाएँ, तो हम रैपिड चेंजेस को एकदम से अडॉप्ट कर लेंगे, हम उससे कॉपिंग कर लेंगे, लड़ सकते हैं रैपिड चेंजेस से। फॉर एग्जांपल, इसका भी बहुत अच्छा एग्जांपल देता हूँ मैं। मान लो, अच्छा ब्रांड लॉयल्टी के बारे में पता है आपको? ब्रांड लॉयल्टी का मतलब ये होता है कि हम लोग कोई भी एक पर्टिकुलर ब्रांड को फॉलो कर रहे हैं। आज के टाइम में ब्रांड लॉयल्टी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। पहले लोग क्या होते करते थे, रेमंड के अगर कपड़े पहन रहे तो वो रेमंड्स के ही पहनेंगे, अगर लुइस फिलिप्स के पास जा रहे हैं तो वो लुइस, लुइस फिलिप्स के ही जा रहे हैं। मगर अब लोग क्या कर रहे हैं कि डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड प्रेफर करते हैं। जॉन प्लेयर, प्लेयर्स भी प्रेफर करते हैं, वैन ह्यूजन भी प्रेफर करते हैं और पीटर इंग्लैंड भी प्रेफर करते हैं। तो क्या हुआ, ये चीज़ किसने आइडेंटिफाई की? आदित्य बिरला ग्रुप। आप जानते हो आदित्य बिरला ग्रुप, उन्होंने एनालाइज किया, उन्होंने अपनी ही ब्रांड में एक बाइफर्केशन कर दिया। लुइस फिलिप भी उनकी है और बहुत सारे पीटर इंग्लैंड भी उनकी है। तो ये क्या होता है, उन्होंने रैपिड चेंजेस से एकदम से कॉपिंग कर लिया, एडजस्ट कर लिया अपने आप को according to the demand of the customer. एक एग्जांपल और देता हूँ, बहुत अच्छा एग्जांपल है आप। Facebook, Facebook कंपनी है, Facebook ने देखा आजकल ज़माना है Watsapp का, Watsapp लोग बाग बहुत यूज़ कर रहे हैं, तो उसने क्या करा, एडवांटेज ली और कैपिटल एडवांटेज, उसके पास पैसा बहुत था तो उसने Watsapp को ही खरीद लिया। तो ये रैपिड चेंजेस से क्या हुआ, रैपिड चेंजेस अपने अंदर लाया और रैपिड चेंजेस से लड़ा बिजनेस के ENVIRONMENT को एनालाइज करके। चलिए आप पढ़ लेना। ड्यू टू, अब एग्जाम्पल पढ़ लेते हैं। Due to increase in competition customer, competition customers are becoming more demanding and it has becoming essential business for business environment for business enterprises to adapt rapid changes in the biotechnological environment. आप इसको पढ़ लेना इजीली, मैंने आपको बहुत अच्छे अच्छे दो एग्जाम्पल दिए हैं। अब हम फिफ्थ मूव करते हैं फिफ्थ IMPORTANCE पर। फिफ्थ IMPORTANCE हमारी कहती है assisting in planning and policy making. बहुत ईजी है ये वाली। अगर आप बिजनेस के ENVIRONMENT को कनेक्ट कर लोगे, प्रॉपरली स्कैन कर लोगे, तो आने वाले टाइम में प्रॉपर प्लानिंग कर पाओगे, प्रॉपर पॉलिसीज़ बना पाओगे। अगर हमें बिजनेस के ENVIRONMENT को नहीं पत-, ना पता, हमें ये नहीं पता है कि जियो हमारी टेली कम्युनिकेशन कंपनी है, हमें ये नहीं पता है कि जियो आगे क्या प्लानिंग करने वाला है, तो एयरटेल आगे की प्लानिंग नहीं कर सकती, तो आइडिया आगे की पॉलिसीज़ नहीं बना सकती है। तो प्रॉपर बिजनेस के ENVIRONMENT को स्कैन करने के बाद हम प्लानिंग और पॉलिसीज़ बहुत ईजीली बना पाएंगे। चलिए, अमेजिंग स्टडीज और plans and policies in the organisation are formed keeping in mind business environment. Business environment को माइंड में रखकर ही प्लान बनता है, because of, because the policies and studies have to be implemented in the present environment factor. Policies को प्रेजेंट के हिसाब से हमें करना है अप्लाई। चलिए, गवर्नमेंट अनाउंसेस, ये तो आप पढ़ लेना एक बार, ठीक है इसका। और अब हम आते हैं सिक्स्थ IMPORTANCE पर, जो हमारी लास्ट IMPORTANCE है, that is improvement in performance. बहुत ज़्यादा simple. Improvement in performance means अगर पर, अगर व्हाट, अगर एग्जांपल देता हूँ अगेन, अगर Facebook ने Watsapp को खरीद लिया है तो Watsapp Facebook की परफॉर्मेंस ऑटोमेटिकली इंप्रूव हो गई है। क्यों? क्योंकि दोनों कंपनी उसी की है। चलिए पढ़ते हैं, the enterprises that the enterprise that continuously monitor the environment and adopt suitable business practices are the ones which not only improve their performance but only continue but also continue to succeed in the market for a long long period. भाई अगर आप प्रॉपरली स्कैन करोगे बिजनेस के ENVIRONMENT को तो आपकी परफॉर्मेंस ऑटोमेटिकली इंप्रूव हो जाएगी। एग्जाम्पल देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल आपको मैंने बोल दिया कल को टेस्ट लूँगा और टेस्ट पेपर ये रहा, कल को इसी की प्रिपरेशन करनी है, फाइव क्वेश्चन है, फाइव के फाइव आपके सामने, तो आपकी परफॉर्मेंस कैसी आएगी? हंड्रेड परसेंट आएगी। आप हंड्रेड परसेंट मार्क्स लाओगे क्योंकि आपको पहले ही पता लग गया है। ये होती है बिजनेस की, BUSINESS ENVIRONMENT की स्कैनिंग। हमें स्कैनिंग कर ली तो हमारी इंप्रूवमेंट हो जाएगी परफॉर्मेंस, हम आने वाले टाइम के बारे में सब कुछ बता सकते हैं। तो ये हमारी सिक्स IMPORTANCE हो चुकी है और सिक्स की सिक्स हमारे बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी है। अब हम इसकी क्या देखेंगे, Case Study TRICKS देखेंगे और फिर हम नेक्स्ट वीडियो में dimensions of business environment cover करने जा रहे हैं। तब तक के लिए इस वीडियो को जल्दी से शेयर करो।